एक सिक्खे के दो चेहरे होते हैं एक तरफ पलटिये तो हेमन बिस्व सर्मा दूसरी तरफ पलटिये तो वैसी जी दिख रहे हैं आजकल गुजरात की जनता को एक सिक्खे के दो पहले तो आपके वाजू में दोनों खड़े होएं किस तरह से नुरा कुछती चर रही है आप देखिए यह भाजय पाकी बीटी में कॉंग्रे सत्तावी सालन को जीताया अब इन्हों ने कहा है रिवर फ्रेंट की बात की तो मैं पुछूँगा रिवर फ्र पुरा बाजय पाही आपको तो पुरा बाजय पाही आपको तो पता है जब से बाजय पासरकार सत्ता में यह वंड़ साइड जंग छेड़ दिया इन्हों ने मुसल्मानों के खिलाव तो यह हमारे हलाल गोश्क के उपर आगए बच्चों को पकड़ के पोल से बांद के मारते हैं लिंज करते हैं मगर कोई आवाज उठाने वाला नहीं है और हम आवाज उठाते हैं तो आप दूसरी बात आपने यह कहा है इनके सदर तो मैं बताऊंगा जंग यहां पर हो रही है करो लाल सिंग चड़ा बन के पूरे बॉडर के उपर भाग रहे हैं कब तक चलने वाले पता नहीं है जंग में आओ ना इनका मुकाबला करो मुकाबला करने की ताखत नहीं है तो हमारे को क्यो गाली हम लड़ेंगे हम बीजेपी को रहेंगे भले ही 13 सीट के उपर है 169 तो पार्लामेंट क्यों नहीं बना लास्त अहमत पटेल साहब उनके बाद नहीं किसी को एंपावर्मेंट किया ना आगे कभी ये करेंगे 90 फिसाद इनको कॉंगरेश को मुसल्मानों के वोट चाहिए मगर करना कुछ नहीं है दो दिन पहले इनके मंतरी बोलते हमको गरवे बा बार के घूंपर के थर्ट अब अब अच्छारी सीटे आई थी और इक यावन सीटे सिर्फ बार सीटों का फर्क था लेकिन क्या उतनी महनत कॉंग्रस पार्टी ने इसबार किये कि मांदार जवाब दीजेगा जितनी आप लोग कर सकते थे क्या उस तरह की महनत की है आपने जनता के दर्बार में कल दूसरे चरण का मद्दान है ते तो जनता करेगी कहीं कम्यां भी रही होंगी ऐसा मैं नहीं मांगता कि चुनाव परचार हमारा बहुत ही अच्छा रहा और उसमें कोई कमी नहीं रही हो सकता है गुंजाई शौर भी रही हो और आपका कहना ठीक भ पहले क्या किसी भी पार्टी ने गॉर्डर consists के अलावा गुज्रात के मुद्दों को उठाया था क्या मूफली कांड ओलत आधिया हो चाहे हो बाइस पेपर लीक का मामला हो, चाह हो मोर भी हो सबसे पहले कांगर्डर्य सनहीं को उताया है हम तो पूछ रहे हैं बीजेपी से हमने 31,000 स्कूल बनाये थे 6,000 स्कूल आपने बंद किये हैं आपने पूरा प्राविटाइजेशन किया है आप यूमन डवलप्मेंट इंडेक्स पे कहां पहुँच गए हैं सेक्स रेशियो में भी आप बहुत नीचे हैं एजुकेशन के अ देश के उपर चार गुना करजा बढ़ा दिया है मोधी साहब केवल हम दो और हमारे दो का विकास करते हैं उसके अलावा कुछ नहीं करते हैं चलिए जवाब दीजे आप शद्धा जी और से दोनों की बातों का जवाब दीजे आपको भी सूट करता है चुनाव के अंत में प्रधानवंती नरेंद्र मोधी आएंगे रोडशोज होगा गुजरात का सम्मान उनका होम ग्राउंड होम पिच और इस वजह से भूल जाया जाएगा कि पेपर लीक के मामले में एक पेपर लीक होता है उस बच्चे के लिए एक साल वो पीछे हो जाता है पेपर लीक जो सरकारी भरतियों का कैलेंडर होता है यह इनके ततकालीन मुख्यमंदरी अमरसी चौधरी जी ने बंद रखा था जिसके उपर से वो सरकारी कैलेंडर को फिर से पेपर लीक पर आपका जवाब है एक भी बड़ी मचली नहीं पकड़ी गए और कॉंग्रेस के लोग इनौल होता तो आप लोग के लोग होते हैं चार्चिट में नाम बताई कि साब यह बड़ी मचली थी हमने पकड़ लिया है एक लिए बाइस वाइस पर आउट हो एक सब्सक्राइब करता है यह जवाब कै लौए और लौए अंडर कंट्रोल में है गुजरात का यहां पे जितनी सेफटी है पूरे भारत बन में उतनी सेफटी यहां का रेशियो उठाकर भी आप देशकते हैं क्राइम्स के रेशियो उठाकर भी देख सकते हैं और पेपर लुक हो ना दुरभाग के पुन है हमने कि पिछे और देखे देखे मुर्मी गुज्रात के लिए एक वह दुखा धास्ता है जिसके उपर हमेशा जो नफ्स दबाने के आप कोशिश कर रहे हैं और राजनीती करने की कोशिश कर रहे हैं मुझे राजनीती मत कराइए कि मैं भोपाल गेस कान के ऊपर चली जाओं तो समवेदनाए होनी चाहिए 140 गुजरातियों ने जो अपने अपनी जान गुमाई है उसके साथ 6.5 करोड गुजराती हम रोए हैं मोर्भी के गुनेगारों को नहीं छोड़ा जाएगा यह प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्य मंत्री भुपेंद्र भाई पटेला आश्वस्त किया है सीफ आपके पास अगर वित्पक्ष के पास यहीं मुद्दा बचा है के 140 लोगों की दुर्भाग के पूर्ण जो जान गए जिस पर हमें दुख है तो मैं भी भोपाल गेसकान बोलूंगी तो यह कोई राजनीती नहीं हुई है कि अगर उनको पकड़ा जाए पुलिस का एक सेल वनेस municipally तो क्या तो क्या दिखकत है जो रडिकलाएज यूद था जिसने हमारे पार्टी सखमें के उपर गोलिया चलाई उसको पखड़ो Talk तो तो आप छोड़ देते हो मलातकरी बार छुट के आते तो उसको आप संसकारी ब्रह्मन बताते हो तो कैसे रिडिकलाजेशन प्रेक्ट एक और हमीच्छा ने तो कुबूल किया न के 2002 के बाद से सब कुछ देखिये कैसा सालेट हो गया मतलब आपने स्टेट स्पॉंसर जेन साथ विकास का से करेंगे मोर्भी के कॉंट्रेक्टर को पकड़ेंगे नहीं